अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी बेहतरीन तरीके से गुजार रहे होंगे। हम आप सबको एक बार फिर अपने channel Hidden Treasures of Swat में खुशामदीद कहते हैं। हमारे इस चैनल पर आपको स्वात से मुतालिक मुफीद मालूमात फ़राहम की जाती हैं कि जिनसे आपकी मालूमात में इजाफ़ा होता है और आप हमारी वीडियो से फ़ायदा हासिल करते हैं। आज एक और ऐसी ही मज़ीद दिलचस्प और मुनफरिद वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं कि जिसका उन्वान है संडिया बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह। मियाँ गुल अब्दुल वदूद अल मारूफ बादशाह साहब बानी जदीद रियासत स्वात अपने मसाहिबों के हमरा बैठे हुए थे कि इसी इसना में एक मुअम्मर औरत शलमानो अबई लाठी टेकते हुए शाही दरबार आ गई। बादशाह साहब के हुजूर में अपना कुल असासा यानी सोने के जेवरात पेश करते हुए आजिज़ाना अंदाज में कह गई कि हुजूर मुझसे ये ले लें, लेकिन मेरा शौहर मुझे वापस दे दें। हमारे दुश्मनों ने आपको गलत इतला दी है। आप हमारे घर की तलाशी ले लें, हमारे घर में कोई असलहा नहीं है। अगर हमारे घर से असलहा बरामद हुआ तो मुझे भी मेरे शौहर के साथ मौत के घाट उतार दें। शलमानो अबई को अपने शौहर से बड़ा प्यार था। वो अपने शौहर को बचाने के लिए चकेसर से सैदो शरीफ आई थी और बादशाह साहब के हुजूर इल्तिजा कर रही थी। उनके शौहर अपने इलाके के एक बहुत बड़े रूहानी पेशवा संडिया बाबा रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जाने और पहचाने जाते थे। दूर दराज इलाकों से लोग आकर उनसे रूहानी फैज़ हासिल करते थे और उनसे बैत लेते थे। उन दिनों चकेसर गांव की कमरे मस्जिद में लोग उनसे वज़ाइफ लेने के लिए जौक दर जौक आए थे। वो उस वक्त बहुत बूढ़े हो चुके थे। उनके मुरीदों में ढेर सारे नामी ग्रामी लोग हो गुजरे हैं। उनमें एक लियोनो पीर से भी गुजरे हैं, जो आखिरी वक्त तक उनके रूहानी गद्दी संभाले हुए थे। उस वक्त ये अपने पीर यानी संडिया बाबा रहमतुल्लाह अलैह के घोड़े का मुहार पकड़कर उनसे आगे आगे जाया करते थे। अपने दौर के एक बहुत बड़े वलीउल्लाह खान बहादुर रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ मारतोंग बाबा जी भी उनसे मिले थे।
दरअसल जब संडिया बाबा रहमतुल्लाह अलैह की शोहरत चार सू फैलने लगी तो किसी ने ये अफवाह उड़ाई कि ये हुकूमत वक्त यानी बादशाह साहब का तख्ता उलटने के लिए असलहा जमा कर रहे हैं और अपने मुरीदों के हमरा सैदो शरीफ पर हमला करने वाले हैं। ये खबर और अफवाह बादशाह साहब के कानों तक भी पहुंची। उन्होंने अपने कशरे वज़ीर के कमान में बाबा जी को हिरासत में लेने के लिए फ़ौज का दस्ता रवाना किया और इस अमल को खुफिया रखा गया ताकि मिशन हर लिहाज से कामयाब हो। संडिया बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह को दिन के उजाले में कमरे मस्जिद चकेसर से इबादत के दौरान में उठाया गया। उन्हें चारपाई पर डाला गया और एक कैदी की शक्ल में उन्हें जब ले जाया गया तो आमेज़ खान ऑफ चकेसर ने एहतजाजन कहा कि ए लोगों, बाबा को पकड़कर ले जाया जा रहा है। इस पर संडिया बाबा ने कहा कि आप लोग बेफिक्र रहें, मैं बेकसूर हूँ, मैंने हुकूमत के ख़िलाफ़ कुछ नहीं किया है, मैंने लोगों को किसी के ख़िलाफ़ नहीं उकसाया है, इसलिए बादशाह साहब मुझे जल्द वापस आने देंगे। इस्लामपुर के एंगर जमादार की बेटी, जो उस वक्त छोटी बच्ची थी, का कहना है कि इस्लामपुर के मियाँगान ने मेरे वालिद से दगाबाजी की और कुर्रा फ़ाल मेरे वालिद के नाम निकाला। गो कि मेरा वालिद रियासती फ़ौज में था, लेकिन वो बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह को मारना नहीं चाहता था। उनका मज़ीद कहना है कि बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह को मैं कुंडी में दूध पिलाता था। कुंडी लकड़ी से बना हुआ एक बर्तन था। इस तरह अफसर खान ऑफ चकेसर की बातों से तो ये ज़ाहिर होता है कि संडिया बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह को जब चकेसर से लाया गया था तो उन्हें फौरी तौर पर नहीं मारा गया था, बल्कि काफ़ी दिनों बाद उन्हें मौत की सज़ा दी गई थी। शिरातरब में एक लड़की उस वक्त अपने मवेशी चरा रही थी। उसने देखा कि चंद आदमियों ने एक बूढ़े को कुएं में डाल दिया और उसके ऊपर पत्थर और मिट्टी डाली जा रही है। शिरातरब में बादशाह साहब के लिए कुदरती बर्फ़ को सर्दियों में महफूज करने की खातिर जगह जगह चंद कुएं खोदे गए। इसमें बर्फ़ डाली जाती थी और फिर गर्मियों में उसे निकाल कर काम में लाया जाता था। संडिया बाबा जी रहमतुल्लाह अलैह को ऐसे ही एक कुएं में डाला गया था। जब रियासत Swat का पाकिस्तान में इदगाम किया गया, उस वक्त वो लड़की उम्र के लिहाज से बूढ़ी हो चुकी थी।
उसकी निशानदेही पर शिरातरब के लोगों ने लेओनो पीर के दस्त राज एंगर बाबा के साथ मिलकर उस जगह कब्र बनाई। बाद लोगों ने उसे एक मज़ार की शक्ल दी और वहाँ एक मस्जिद भी बनाई। अब लोग इस मज़ार पर दुआएं मांगने के लिए जाया करते हैं। इस तरह इस्लामपुर के जमादार की बेटी, जो उस वक्त छोटी बच्ची थी, जिसने Sandya Babagee को दूध पिलाया था, वो भी उस वक्त उम्र के लिहाज से बूढ़ी हो चुकी थी। वो अफसोस के साथ कहती कि Sandya Babagee रहमतुल्लाह अलैह की शहादत के बाद हमारे ख़ानदान के कई लोगों को कोढ़ का आर्जा लाहक हुआ और चल बसे। चकेसर के जो लोग Sandya Babagee रहमतुल्लाह अलैह के ख़िलाफ़ साजिश और अफवाहों में मुलव्विस थे, वो भी बेमौत मर गए थे। Sandya Babagee की बीवी शलमानो अबई भी चंद माह बाद शिद्दत गम से फौत हो गई थी। तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको Sandya Babagee रहमतुल्लाह अलैह, जो कि Swat की एक मशहूर और ख़ास शख्सियत थे, उनके मुतालिक मालूमात फ़राहम की हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो और काविश पसंद आई हो तो सबसे पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें और आप हमारी वीडियोस से मुस्तफ़ीद होते रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए मौजू, किसी नए उन्वान के साथ। जब तक के लिए अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल। फ़ी अमानिल्लाह।